जूजकर दोस्तों कैसे हैं, आप जैसा कि अपने thumbnail में देखा। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे horizontal वीडियो को vertical कर सकते हैं इसकी बहुत requirement हमें day to day life में रहती है। कई बार हम गलती से वर्टिकल वीडियो शूट कर लेते हैं अपने ववायल पे बड़ उसको हॉरिजॉंटल हमने बाद में इस्तेमाल करना होता है सेम केस हॉरिजॉंटल टू वर्टिकल में भी होता है तो आज मैं क्विकली आपको बताता हूँ यह बहुत ही असान है तो कैसे आप कर सकते हैं सबसे पहले आपने क्या करना है ओपन शॉट एक वीडियो टेटिंग का सॉफ़एर है जो की फ्री ओफ कोस्ट आप यूज कर सकते हैं लाइफ टाइम इसका फ्री स्ट्रिप्शन एवेलिबल है तो आपने इस सॉफ़एर को डाउंडूड करके इंस्ट्रॉल करने ला है अपने लैप्टॉप पे और लैप्टॉप पे इंस्ट्रॉल करने के बाद आपने उपन कर लेना है ऐसी विंडो आपको आएगी जैसी आप देख रहे हैं सबसे पहले आपने जो फाइल को होरिजोंटल और वर्टिकल करना है उसको आप यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे यहाँ पे जाए इंपोर्ट फाइल कर दीजिए जो भी वीडियो है उसको आप इंपोर्ट कर लीजिए तो मैंने दो ऐसे ही वीडियो इंपोर्ट करके रखे हूँ है और इजन साइट प्रिव्यू डायलग पॉक आपको रजन आता है ब्लैक कलर में है ये तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ अपनी वर्टिकल वीडियो को मैं इस पे इंपोर्ट करता हूँ यहाँ पे मैं लाया यह देखिए ट्रैक पे मैंने अड्ड कर ली अब आप देखिए यह वीडियो आपको पुछ इस तरीके से नजर आ रही है तब आपने क्या करना है इसको चेंज करने के लिए सबसे पहले मैं जाता हूँ आप यहाँ पे देखिए यह जो आइकन आप देख रहे हैं यलो कलर का चूस प्रोफाइल का इस पे आप क्लिक कर दिजिए और यह अभी लैंसकेप मोड में स्लेक्टेड है पॉट्रेट में यह भी वर्टिकल व्यू में स्लेक्टेड है यह भी होरिजन्टल व्यू में स्लेक्टेड है इसको वर्टिकल करेंगे सबसे पहले यहाँ देखिए एचिडी वर्जन 720 1280 है और 1080 by 1920 जैसे आपके रिकॉर्मेंट है वैसा आप इसको स्लेक्ट कर सकते हैं मैं इसको स्लेक्ट कर लेता हूँ क्लोज पे क्लिक करता हूँ यह देखिए अब आपकी जो वीडियो जो अपने शूट की थे मॉबाइल से वह कितना small size में आ गही है तो आपड़ आप क्या करेंगे इस फ्रेम को यहाँ पर track को यहाँ और राइट क्लोड करके properties पे क्लिक करेंगे इसको आप यहां पर आके scale आप देखें यहां पर आ रहा होगा best fit by default right click कीजिए इसे आप crop कर दीजिए multiple option है मैं दोनों आपको करके दिखाता हूँ suppose आप इसको stretch करते हैं तो यह इस तरीके से आ जाएगी तो यह सही नहीं लगती undo कर दीजिए इसको best fit आपको already छोटा जो आ रहा है crop इसे का आप कर सकते हैं बिल्कुल perfect set आ जाएगी फिर इसका आपको scale x scale y भी कर सकते हैं मैं जैसे इस पर click करता हूँ यह देखें आपने जैसा आपको चाहिए उस तरीके से इसको scale up scale y को set करके अपनी वीडियो को आप accordingly set कर सकते हैं तो मैं इसको undo कर देता हूँ क्योंकि मेरे crop के बाद बिल्कुल exact यह यहाँ पर आ चुका है तो यह बिल्कुल perfect है अब next वेपर्स वीडियो है मैंने merge करना है इसको landscape को यहाँ पर मैं लेके आता हूँ second video को यह second video यह horizontal shoot हो रखा है आप देख सकते हैं इसको मैं play करके दिखाता हूँ आपको यह देखें यह वर्टिकल में कितना चोटा है मैंने पूरे frame में इसको enlarge करना है तो इसके लिए मैं क्या करूँगा सबसे पहले मैं इसके यहाँ पर स्टार्टिंग में आप आ जाईए इसको right click करके इसकी property में मैंने select किया नीचे आता हूँ इसको भी मैं crop कर दूँआ यह देखें एक horizontal video vertical में आ गया मुझे focus अपने इस पर रखना है आप आगे जाएंगे अगर इस video को play करेंगे तो मैं frame से बाहर चले जाओँगा बट मुझे इसको focus लगना है उसका मैं तरीक focus हो गया यहां पर मैं ठीक हूँ और हूँ यहां पर मैं ठीक आ रहा हूँ है कितना आपी allmost ठीक हो कुर एक ौकाट हो क्या जल्यान रहा है कि यहां पी पे पॉस कुल्च है कि यहां पर ठीक था कि यहां पर आउट geography हूँ यहां देख रहे हैं आप यहां को यहां आँ है कि अ मैं आँ ह 망सा हूं अब मैं यहां से location इसके set करो location x location y अब यहां ध्यान से देखिएगा मैं इसको move करोई यहां से मेरा airport मैं बाइनस में जाना पड़ेगा मैं फ्रेम में आ जाओगा माइनस 85 पे I am looking good 90 येस इस फाइन फिर मैं इसको आगे ड्रेक करूगा हलका सा आगे देखते हैं यहां पर मैं फ्रेम पर बाहर से लागे हूं तो यहां पर आपको सेट करना पड़ेगा इसको आभी लेके जाएं इसको आभी लेके जाएं यहां पर आप चाहें तो मैं इसको थोड़ा मुप पर देता हूं राइट एंड साइड को मार्क डेट कर लिए अलका से इसको ऐसे कर देते हैं मैं सेंटर में आगया हूं फिर इसको लेके चलते हैं यहां पर आगया नेक्स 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 इस गुड़ यहां पर मैं फ्रेम के बाहर हूं यहां पर मैं इसको दोबारा फ्रेम पर लेक्या हूंगा यह इस इस में इस इस लुकिंग गूर्ट आगे मुव करते हैं इसको यहां पर मैं इसको तोड़ा सेंटर पर ला सकता हूं इसको मैं थोड़ा सा चेंज गाव सकता हूं पर्स टू लेडिस को मैं टेखाना चाहता हूं इस इस फाइन लोगों को मैं सेंटर कर देता हूं थोड़ा था था इस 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 फाइन अब आप इसको प्ले करके देखें देखें एन आइडिया कि मैंने जो एडिट किया हैं वो कैसे हैं मैंने दो आप मसे कहे हुरीजंटल वीडियो को एक वर्टीकल को मैं मैंसे मन Müर्ज किया है मैंको अब देखर विडियो को वर्टीकल में कैसे इसे अब देख सकते कि कि इसके बार नेक्स विडियो स्टाण चुए है है कि श़िवा चूणी जगा करेक्षिन करना पड़े कब मुझे नजर आया है कि वीडियो में आउट ओ फ्रेम जा रहा हूँ इसको दिखे तरे गढ़ पे देखते हैं कि जहां जहां आपको लगे कि आपको ठीक करने वहाँ इसको ठीक कर लिए फ्रेम में ले आई हूँ कि देखे देखे कि यहां पे फ्रेम पे जाएए कि यहां कि मैं बहुत हाँ जा रहा हूँ अ पी आपको आप फ्रेम के ले आई है है ज़्येशी संविंड कि प्रेम में यह पर फ्रेम में यह화ग इया यह और आ, जा दले या हो क connotation, बने के लग आग दॉक दो बने के लेंग बने कार बने के ले बने के लग एक है कि एक फिर्म वेस फिर्म आपको सेट करना पड़ेगा यहां पर आपको लगता है कि मैं आपको फिर्म जा रहा हूं वहां आपको सेट करना पड़ेगा है यहां पर मैं इसको थोड़ा सा कर सकता हूं सेंटर जब दर फरक नहीं है आगे चलिए आगे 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 देखते चाहिए यहां पर फ्रेम में घड़बर मिलेगी आपको तो उसको सेट कर लीए यह ठीक था यहां मैं कहीं बाहर जा रहा हूं यहां मैं बाहर जा रहा हूं इसको सेट कर लीए सब्सक्राइब डिवाद कर दादिन आके इसको परहा है Ho अब रोड यहां में बहाँ जा रहूं फ्रेम के लाईगे फ्रेम के लाईगे यहां पे में फाइन हूं यहां पे में फ्रेम था अब आई इंथा यहां में बहात जा रहों सिर्टी कि यह इस इस वाइन इसको सेट करना पड़ेगा यहां पर मैं फाइन हूं जगा तरक नहीं आप कर सकते हैं पर्फेक्शन के लिए दिखिए यहां पर कट रहा है तो पर्फेक्शन के लाब इसको ठीक कर सकते हैं कि इस फाइन अब दा फ्रेम यहां पर फीमेल्स को ठीक कर रही हूं मैं लोग को ही ना थेक करेंगे अपरन्ट करके देचेगा के तो शुल्ट बी उस्टेटल दीटली फाइन्ट जैसे ही फ्रेज मुशेच होता है थेक है तो दोस्तों अशे करता हूँ यह तो आपको समझ आ गया होगा अभी चलिए हम वर्टिकल टू होरिजॉन्टल कैसे कनवर्ट करते हैं वो एक बार देख लेते हैं अभी आपको दिखाता हूँ यह वीडियो है इसको मैंने उठा के यहां पे ड्राइक कर दिया है यह इस तरीके से आ रही आप इसके बैक्रांड यह ट्रांस्पेर्णन दोनों साइड़्य जिए बैबा सतने खाँ नहीं गर मैं इसकी second video उसके पीछे लेके जाता हूँ, यहाँ पर आप देखें मैं लेके आता हूँ, उपर वाले को मैं side करता हूँ, इस पर मैं click करके transform करता हूँ, इसको मैं stretch करता हूँ, एक तरीका तो दोस्तों यह है, आप उसको vertical को stretch करके horizontal पर ला सकते हैं, बड़ देखने में अच्छी नहीं लगती, आप देखें बहुत जादा stretch हो चुकी है, तो वही मैंने आपको एक option बताया, second option क्या है, हम simply क्या करेंगे, इस पर blur effect देदेंगे नीचे वाली, जो उसके background, जो हम नीचे ये layer पर वीडियो लाएंगे, उसको हम effect देदेंगे, effect पर जाईए, blur को drag करके इस पर रख दीजिए, simply, ये देखें, इस पर blur effect आगया है, लेखते हैं, इसके उपर इसको place कर दीजिए, जो आपकी actual video है, आप देख सकते हैं इसको, ये देखें, इस तरीके से क कुछ बन जाएगी वीडियो आपकी, background cover हो जाएगा, ये ही आप लगाना चाहते हैं, कोई भी और background, image आप लगा सकते हैं, तो वो पूरा cover करेगी, save करेंगी वीडियो, आपको ये horizontal में save कर सकते हैं, horizontal में save हो जाएगी, तो असानी से place कर सकते हैं, तो दोस्तों जो वीडियो बड़ा साइस का background में चल रहा है, और friend trend में vertical साइस का वीडियो चल रहा है, तो ये भी एक तरीका है, आप इस तरीके से बना के भी इसको use कर सकते हैं, तो दोस्तों आशा करता हूँ, कि ये वीडियो वैल्यूबल रहा होगा, आपके लिए कोई भी comment है, कोई question है, आपको कह subscribe नहीं किया है, तो आप subscribe कर लेजिए मेरे चैनल को, मैं ची तरह कि technical वीडियो अपने चैनल पर लाता रहता हूँ, ताकि आप day to day life में आपकी help हो सके, तो जल्द ही मिलते हैं अपनी अकली वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार